चुनावी रणनीति तो पंचायत और विधानसभा चुनाव की बन रही थी, लेकिन उससे पहले एमएलसी चुनाव काफी दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहां 12 सीटों पर चुनाव है, जिसमें बीजेपी के खाते में 10, सपा के खाते में 1 सीट, लेकिन 12वीं सीट के लिए यहां जो राजमाइश होगी, लड़ाई होगी, किसका कब्जा होगा। लड़ाई दिलचस्प इसलिए हो रही है क्योंकि 12वीं सीट जीतने की स्थिति में कोई भी दल नहीं बचा। 12वीं सीट जीतने के लिए हर किसी दल को तिगड़म आजमाना पड़ेगा। अब वो कौन सी रणनीति होगी, वो कौन सा तिगड़म होगा जिसे आजमाया जाएगा, जिसके बल पर सपा ने दो उम्मीदवार उतारे हैं, बसपा ने दो नामांकन पत्र खरीदे हैं। जानने की कोशिश आज करेंगे क्या एमएलसी चुनाव राज्यसभा पार्ट टू होगा या फिर कुछ और। मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे आपका तारुफ कराएं। बीजेपी से विवेक सिंह हमारे साथ हैं, उवैद नासिर साहब कांग्रेस से हमारे साथ, शौकत अली जी समाजवादी पार्टी से, राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर नीरज सिंघल जी हमारे साथ हैं, धर्मवीर चौधरी बसपा से हमारे साथ हैं और वरिष्ठ पत्रकार रमेश ठाकुर हमारे साथ हैं। आप सभी का स्वागत है। चर्चा की शुरुआत बसपा से करते हैं, क्योंकि बसपा सुप्रीमो मायावती ने राज्यसभा चुनाव के दौरान एक प्रतिज्ञा की थी। वो प्रतिज्ञा ये थी कि समाजवादी पार्टी को सबक सिखाने के लिए वो बीजेपी के साथ भी जा सकती हैं। धर्मवीर चौधरी, आपके जरिए हम समझना चाहते हैं, जनता ये जानना चाहती है, दो नामांकन पत्र खरीदे गए हैं, वो किस तौर पर, किस बल पर, किस बुनियाद पर, क्या रणनीति है?
पंकज जी देखिए, एक तो बहन जी ने कोई ऐसी प्रतिज्ञा नहीं की थी। हाँ, हम कार्यकर्ता जरूर ये प्रतिज्ञा करते हैं कि आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी को इस देश का हम पीएम बनाएंगे और एक दिन बहन जी इस देश की प्रधानमंत्री जरूर बनेंगी। ये प्रतिज्ञा बहुजन समाज के असंख्य लोग करते हैं और रही बात बहन जी की, जो आपने कहा प्रतिज्ञा की है, हम सभी बहुजन समाज के लोग ये प्रतिज्ञा करते हैं कि जो दलित समाज के, सर्व समाज के जो विरोधी हैं, खासकर दलित समाज के, उनको नेस्तानाबूद जरूर करेंगे।
जी। ठीक।
और मैं पंकज जी आपको बता दूं कि आज MLC चुनाव पर ही आ रहा हूं।
सर एमएलसी चुनाव प्लीज, एमएलसी चुनाव,
आज इस देश में अगर राजनीति का, राजनीति में कोई सबसे बड़ा रणनीतिकार है तो वो आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी हैं और उनसे बड़ा रणनीतिकार इस देश में कोई नहीं है। आपने पिछले राज्यसभा के चुनाव में और पिछले चुनावों में देखा होगा, तो अभी अभी जो है ये आपके माध्यम से मुझे जानकारी प्राप्त हो रही है कि दो नामांकन पत्र खरीदे गए हैं।
दो नामांकन पत्र खरीदे गए हैं सर, एमएलसी चुनाव प्लीज।
अभी नामांकन होने दीजिए, नामांकन वापसी का दिन आने दीजिए। सारी रणनीति जो है अगर आपके चैनल पर बता दी जाएंगी तो वो सही नहीं है। बहुजन समाज पार्टी का अपना मिशन है, मूवमेंट है, बाबा साहब के सपनों को साकार करने का, बहुजन समाज को आगे ले जाने का।
जी।
और जो बहुजन समाज को आगे ले जाने का जो सही निर्णय होगा वो बहन कुमारी मायावती जी जरूर लेंगी और आपको समय रहते उसकी सूचना जरूर दी जाएगी।
उस रणनीति को बताने में संकोच ही क्या चौधरी साहब, जिसके बुनियाद पर आप दो नामांकन पत्र खरीद रहे हैं और आप प्रधानमंत्री का सपना देख रहे हैं। आप कह रहे हैं उसको हम छुपाए छुपाए फिरेंगे और तमाम रणनीतियां हम बनाएंगे।
नहीं नहीं, रणनीति हमारी बिल्कुल क्लियर है। जो पार्टी, जो नेता आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी को इस देश का प्रधानमंत्री चुनने, चुनेगा, प्रधानमंत्री बनाने में सहयोग करेगा, बहुजन समाज के लोग उसके साथ खड़े नजर, जरूर नजर आएंगे।
जी।
यही हमारी रणनीति है।
शौकत अली जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। दूसरे नंबर पर आप, दो उम्मीदवार चुनावी मैदान में, जीत एक की ही हो सकती है, आप जानते हैं, और दूसरे के लिए वो कौन सा तिगड़म अपनाएगी समाजवादी पार्टी ताकि वो एमएलसी बन पाए?
देखिए पंकज जी, समाजवादी पार्टी क्या तिकड़म अपनाएगी ये मैं आर नाइन पे नहीं बता पाऊंगा, इसलिए नहीं बताऊंगा, कुछ चीज़ें होती हैं जो गोपनीय रखनी चाहिए।
जी।
हाँ, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि हमारे दोनों प्रत्याशी जीत कर आएंगे। अब वो कैसे जीत कर आएंगे जब रिजल्ट आ जाएगा तो आप देख लीजिएगा।
तो बताएं, ये तो बताएंगे किस तरीके से जीत कर आएंगे, किस बिना जनता ये जानना चाहती है, समझना चाहती है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, किस तरीके, अरे पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, मैं बता देना चाहता हूं, पंकज जी वोट के माध्यम से जीत कर आएंगे।
ये आम चुनाव से तो अलग चुनाव है, इसमें जनता ने तो वोट करना नहीं है। जी। हम्म।
जो हमारे विधायक हैं, नेतागण हैं, वो वोट दिलवाएंगे और उसी के माध्यम से हम जीत कर आएंगे। जनता को हमने आश्वस्त कर दिया, लेकिन ये नहीं बताएंगे वो कौन से विधायक देंगे। ये हम नहीं बता सकते आपके आर नाइन चैनल पे बैठ के कि वो कौन से विधायक हमें वोट देंगे कौन से नहीं देंगे। उसमें भाजपा के भी हो सकते हैं और भी अन्य दल के भी हो सकते हैं, लेकिन जब हम जीत कर आएंगे उसके बाद खुलासा कर देंगे उसका।
जी।
अभी आर नाइन पे इसका कोई खुलासा नहीं, कुछ चीज़ें गोपनीय रहनी जाए तो ज़्यादा अच्छी है। देखिए, सबसे पहली चीज़, ये हम लोग अक्सर शिकायत करते हुए आए हैं और अक्सर हम लोग बहुजन समाज पार्टी पे एक आरोप भी लगाया और भाजपा को उसमें जोड़ा कि बहुजन समाज पार्टी लगातार समाज, भारतीय जनता पार्टी की मदद करने का काम करती है। आज भी वो चीज़ कहीं ना कहीं पंकज जी साफ नजर आने लगी है। ये जो दो पर्चे खरीदे गए, जो आप जानते हैं कि आपके पास उतना वोट नहीं है, साफ तौर पे ये मतलब बताने की आवश्यकता नहीं है कि हमारे पास उतने वोट पर्याप्त भी नहीं है और हमको कोई सपोर्ट भी नहीं करेगा, ये भी आज साफ है।
जी।
धर्मवीर जी कुछ भी कहें, लेकिन सत्यता ये कि भारतीय जनता पार्टी भी इनको अब सपोर्ट नहीं करेगी, इनका यूटिलाइज यूज करेगी बस, सपोर्ट करने वाली नहीं है भारतीय जनता पार्टी इनको।
जी।
लेकिन ये ना जाने की गफलत में जी रहे, दो पर्चे खरीद लाए होंगे, कोई दिक्कत नहीं। इनका
आपने तो दो उम्मीदवार तक उतार दिए,
नहीं नहीं, आपने भी तो दो पर्चे खरीदे हैं।
राजनीति में सभी को स्वतंत्रता प्राप्त है, वो कर सकते हैं।
क्या आपके पास में दो कैंडिडेट जिताने के पर्याप्त
नहीं, हमने उतारे हैं, हमने पंकज जी, पंकज जी हमारे
स्थिति तो आपकी भी नहीं है दो
विधायक हैं?
पास हैं और हम, सुनिए, बिल्कुल सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, हमारे पास एक जिताने की और एक की हम कयास में हैं और जिता कर लाएंगे, इसमें कोई फन बट नहीं है।
की जीत की। जी। जी। लेकिन कैसे जिताएंगे ये बताएंगे नहीं। चलिए जी।
पंकज जी, <laughs> ये टीवी पर बैठकर नहीं बताया जाएगा ना कैसे जिताया जाएगा।
जी।
जब हम जिस जगह वोट लेने का काम कर रहे हैं हमें मिलेगा वोट और हम आश्वस्त हैं, कोई दिक्कत नहीं।
ये जानने की कोशिश करेंगे आगे, छुपम छुपाई वाला गेम आखिर क्या होता है, जहां पर पारदर्शिता नाम की कोई चीज नहीं है।
हमने कहा ना थोड़े दिन की बात है, थोड़े दिन की बात, तीस जनवरी की बात आप देख लीजिएगा।
कहा तो जाता है कि पारदर्शी तरीके से हम चुनाव लड़ते हैं, हमारे यहाँ सब वेल एंड गुड होता है, सबके सामने होता है, जनता जानती है कि हम क्या करने जा रहे हैं, कैसे करने जा रहे हैं।
देखिए पंकज जी, पंकज जी बिल्कुल पारदर्शिता रहती है।
नहीं, कहां पारदर्शिता है?
पंकज जी, पंकज जी, बिल्कुल पारदर्शिता रहती है, लेकिन लेकिन सुन लीजिए ना, जो सुन लीजिए पंकज जी, अब कोई मतदाता जो है, जो मत देने जा रहा, जरूरी थोड़ी हम उसको सार्वजनिक करें, सार्वजनिक करने का अधिकार नहीं है, हम कैसे सार्वजनिक कर सकते हैं?
इसमें तो यह है कि कोई गोलमोल, कोई इस तरह की जी जी सर बताएँ प्लीज। जी
और इसीलिए हम बार बार दोहरा रहे हैं आप, आपके चैनल पे बैठ के कि वो तीस तारीख के बाद देखिएगा, जब हमारे दोनों प्रत्याशी जीत कर आएंगे और हम लोग बधाई दे रहे होंगे तो आपके आर नाइन चैनल को हम बुला लेंगे कि महाराज ये तरीका था और हम जीत कर आए हैं।
जी। उवैद नासिर साहब आपके पास मैं आ रहा हूं।
आप भी देख लीजिएगा, देश भी देखेगा, प्रदेश भी देखेगा।
समाजवादी पार्टी के दो जीत रहे हैं, बसपा ने दो पर्चे खरीद लिए हैं, बीजेपी की स्थिति सब जानते हैं, आप कहां पर खड़े हैं, किसके साथ खड़े हैं?
लेकिन
हम तो का, हम तो अभी जो पार्टी हमसे अप्रोच करेगी प्रॉपरली हमारे हाईकमांड से और हमारी स्टेट लीडरशिप से, उनके साथ खड़े हैं। लेकिन जिस तरीके से ये लोग अपने पर्चे खरीद रहे हैं और जिस तरीके से कैंडिडेट्स खड़े कर रहे हैं, तो हमारा ख्याल है बारह के बजाय पंद्रह सोलह सीटें करनी पड़ेंगी, तब जाके कहीं एडजस्टमेंट होगा।
जी
हमारी पोजीशन बहुत क्लियर है, हम माइनस बीजेपी किसी भी पार्टी को सपोर्ट कर सकते हैं जो हमसे प्रॉपरली अप्रोच करेगी, लेकिन ये फैसला जो है वो हाई कमांड करेगा, हमारी स्टेट लीडरशिप करेगी।
जी।
जाहिर सी बात है कि हम प्रवक्ता की हैसियत से आपसे ये नहीं बता पाएंगे कि हमको कौन सपोर्ट करने जा रहे हैं। लेकिन एक चीज़ तो बिल्कुल खिली हुई है कि चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, और चाहे ये अभी बीजेपी ने अपने कार्ड नहीं खोले कि वो दस के बजाय ग्यारहवां कैंडिडेट उतारेंगे, तो इसका मतलब ये है कि दूसरे कैंडिडेट के लिए ये लोग साम दाम दंड भेद खरीद फरोख्त हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह की हथकंडे अपनाएंगे। अब कौन इसमें ज़्यादा आगे निकल जाता है हॉर्स ट्रेडिंग में, वो एक अलग बात है, लेकिन अगर हमारे पास कोई आएगा तो वो हमारा डिसीजन जो है वो हाईकमांड लेगी या स्टेट लीडरशिप लेगी।
ऑफ
हम अभी एक चीज़ और नहीं क्लियर करना पाए, हम अपने भाई शौकत साहब से पूछना चाहते हैं कि इनका फर्स्ट कैंडिडेट कौन है, अहमद हसन साहब है या राजेंद्र चौधरी जी हैं?
हम्म
इसलिए कि फर्स्ट कैंडिडेट तो इनका जीत जाएगा। अब ये फर्स्ट कैंडिडेट किसको बना रहे हैं, अगर ये क्लियर कर देते कम से कम ये तो क्लियर इनको कर ही देना चाहिए, बड़ी मेहरबानी होगी।
नासिर साहब, नासिर साहब, नासिर साहब, जब 403 विधानसभा उत्तर प्रदेश में कोई लड़ाता तो उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड या चौथा नहीं करता है। और हमारे यहाँ सुन लीजिए, सुन लीजिए नासिर साहब, नासिर सुन लीजिए, अब हमारे यहाँ दो प्रत्याशी उतरे उसमें कोई फर्स्ट सेकंड नहीं है, दोनों जीत कर आएंगे।
वो ये नहीं हो सकता, इम्पॉसिबल।
सुन लीजिए, दोनों जीत कर आएंगे। नासिर साहब इसमें क्यों उलझे हुए हैं, कौन फर्स्ट कौन सेकंड?
नहीं नहीं, ये करना पड़ेगा आपको।
अरे नासिर साहब यहाँ चार लोग बैठे हैं तो चारों लोग रेस में हैं और चारों जीत कर आएंगे, हम कह रहे हैं। हम तो दो, दो लोग जो हमारे जो दो माननीय प्रत्याशी उतरे हैं, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, स्थितियों पे
तो स्थितियां तो चारों के जीतने लायक है नहीं ना सर। चलिए आएंगे आएंगे अली साहब आपके पास, लेकिन देखिए स्थिति को
जीत तो दोनों नहीं सकते,
मैं अपनी बात कर रहा हूं पंकज जी, मैं
भी समझना चाहिए। अब गणित को बिना समझे ही
एक एक
अपनी बात कर रहा हूं,
अगर चीजों को हम
जीत श्योर है
समाजवादी पार्टी अपनी बात कर
बताएंगे दर्शकों को तो
वो ये बता
रही है, मैं
वो दर्शक ये समझेगा।
दें आप।
सबकी बात नहीं कर रहा हूं। हम जो दावा कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी जो दावा कर रही है, मैं कह रहा हूं कि दोनों प्रत्याशी जीत कर आएंगे।
जी, दावा तो राज्यसभा चुनाव के दौरान भी हुआ था जनाब, दावा तो राज्यसभा चुनाव के दौरान भी हुआ था, इसीलिए हमने कहा कि ये चुनाव कहीं राज्यसभा पार्ट टू तो नहीं हो रहा है।
नहीं, आप पहले वोट किसको दिलवाएंगे अपने जो जो आपके श्योर वोट है वो आपको बताना पड़ेगा, वो तो आप क्लियर करेंगे और वो क्लियर हो जाएगा। और जब आप लिस्ट देंगे अपने,
स्थिति क्या हुई, उन दावों की स्थिति क्या रही शौकत अली जी?
देखिए पंकज जी, वो चुनाव आपने भी देखा किस तरह भारतीय जनता पार्टी ने षड्यंत्र किया, पर्चा खारिज कराने का काम किया, पर्चा खारिज कराने का काम किया, किस तरह षड्यंत्र करती रही।
बिल्कुल देखा। जी जी
लेकिन हम इस चुनाव को लेकर आश्वस्त हैं, कोई दिक्कत नहीं, हमें कोई परेशानी नहीं है और दोनों प्रत्याशी हमारे जीत कर आ रहे हैं।
जी। विवेक सिंह आपके पास आ रहे हैं।
हम आपको ये बिल्कुल गंभीरता से कह रहे हैं। आप
जी बिल्कुल गंभीर बने रहिए, लेकिन थोड़ा सा ये चीजों को दर्शकों तक पहुंचाने की कोशिश भी करिए, क्योंकि आमजन ये जानना चाहता है किस तरीके से उनकी ये पार्टी जो आप पर विश्वास करती है, आपको वोट देकर जिताती रही है, कि वो उसकी उस पार्टी की रणनीति आखिर क्या ऐसी रहती है। हॉर्स राइडिंग की बात हुई, तमाम ऐसी बातें होती हैं जो पर्दे के पीछे वाली बातें हैं और जनता इसको समझती है कि ये गलत है और पर्दे के पीछे वाला गेम गलत है। जब सेवा भाव से सियासत कर रहे हैं जनाब, तो सियासत उस तरीके से करिए कि सब कुछ दिखाई दे, उसमें पर्दा हो ही नहीं। विवेक सिंह आपके पास आ रहा हूं, दस आपकी जीत पक्की, लेकिन एक सीट को लेकर क्या आपकी रणनीति रहेगी? क्या राज्यसभा चुनाव की तरह ही यहां बसपा को वॉकओवर दे दिया जाएगा या फिर कुछ और मन में चल रहा है बीजेपी के? आप बताएंगे या फिर आप भी पत्ते जेब में डाले रहेंगे?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड पूरी तरीके से अभी तक का क्लियर है। हम अपने 10 कैंडिडेट को तो उतार ही रहे हैं, उसके बाद हमारी सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड जो निर्णय लेगी, क्योंकि अभी प्रत्याशियों के नाम फाइनल नहीं किए गए हैं और जैसे ही आएंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। तो ग्यारहवां कैंडिडेट पार्टी केंद्रीय नेतृत्व उतार रही है, नहीं उतार रही है, ये हमारे संगठन के ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या चाह रहे हैं। वैसे दस से ज़्यादा हमें नहीं लगता कि पार्टी हमारी इस तरीके की कोई हरकत करने वाली है कि या कि कोई परेशान हो। अभी ये शौकत अली साहब कह रहे हैं कि हम दो उतारे, कांग्रेस प्रवक्ता कह रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग, वो हॉर्स ट्रेडिंग के गुरु तो कांग्रेस पार्टी ही रही है। हॉर्स ट्रेडिंग की शुरुआत इस देश के अंदर करने वाली कांग्रेस पार्टी है, जन्मदाता ही वही है, तो उनको ज़्यादा पता होगा कौन हॉर्स ट्रेडिंग कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है।
वो तो दुनिया देख रही है, गोवा से लेकर कर्नाटक तक, विवेक भाई, गोवा से लेकर कर्नाटक तक सबने देखा क्या हुआ, मध्य प्रदेश में क्या हुआ, तो, तो ये मत कहिए।
रही बात समाजवादी पार्टी की, तो समाजवादी पार्टी क्या कर रही है, 2017 में क्या हुआ, लोकसभा में क्या हुआ, विधानसभा में क्या हुआ, तो अगर आपका इतना ही जनाधार था और सब कुछ था तो उसमें कहने की जरूरत नहीं है कि पीछे आप क्या करके आए, आगे क्या कर रहे हैं। अभी हमारे 10 कैंडिडेट जो एकदम निर्विरोध जा रहे हैं, आराम से सुकून के
अरे अभी कीजिए,
विवेक
साथ जा
पीछे तो जो हो गया
जी,
रहे हैं,
हो गया, आप बताइए आप
विवेक जी,
उसके बाद देखा जाएगा क्या करते हैं।
क्या किया आपने।
विवेक जी, अभी स्नातक और एमएलसी के चुनाव हुए, शिक्षक एमएलसी और स्नातक एमएलसी के चुनाव हुए, आपको परिणाम देखने को मिले हैं कि बनारस जैसे जहां से, जहां से सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, आज, आज नहीं, इस, आप बताइए ना, बनारस में स्थिति आपकी बहुत मजबूत है, बनारस में आपकी स्थिति बहुत मजबूत है।
देखिए, परिणाम तो आपको 2017-2019 का भी देखने को मिला। अगर आप एमएलसी एमएलसी वहां पे हमारी स्थिति, जहां जहां पे हमारी स्थिति मजबूत थी, हमने लड़े, आराम से जीते। आप दो, दो किस, दो आप किस बिना पर लड़ रहे हैं, आप ये तो बता दीजिए। दो आप किस बिना पे आप लड़ रहे हैं,
अरे बताइए ना,
प्रधानमंत्री का
स्थिति तो सबकी
बना,
थी, थी वो तो
सबकी मजबूत है, लेकिन
दो, दो
बनारस की स्थिति बहुत
पत्ते ये भी नहीं
सीटों
मजबूत है,
वो तो
खोलेंगे।
देश के
पर आप जो लड़
प्रधानमंत्री की का थी
प्रधानमंत्री
रहे हैं, आप मुझे बता
भाई,
चलिए
बहुत मजबूत हैं।
दीजिए।
क्यों हार
धर्मवीर
ठीक है, रमेश ठाकुर जी मैं
गए, क्यों हार
चौधरी जी का मैं
आपके पास आ रहा हूं,
गए,
सम्मान करता हूं, धर्मवीर चौधरी जी
पीएम की सीट
क्यों हारे,
थोड़ा सा आप
ने जो चीज
पे हार गए।
पर्दा
कही उस चीज को
क्यों हारे,
उठाएंगे, आप
हम समझ रहे हैं।
जवाब है आपके पास, क्यों हारे वहां से?
बताएंगे कि आखिर एमएलसी चुनाव जीतने की रणनीति सियासी पार्टियों की क्या है।
हमारे पत्ते तो खुले हुए हैं।
रमेश ठाकुर जी, बसपा को लेकर पहला कमेंट, समाजवादी पार्टी को लेकर दूसरा कमेंट और तीसरा कमेंट बीजेपी को लेकर ग्यारहवें उम्मीदवार को लेकर। दस तो पर्चे खरीदे गए हैं, ग्यारहवें की हमको जानकारी है नहीं, तो क्या किसी और के साथ तमाम जो बाकी बचे हुए विधायक हैं रमेश ठाकुर।
देखिए पंकज भाई, तो मैंने अभी सब लोगों को बड़ा एक गौर से सुना, सब लोगों की दलीलें, और कुल मिला के इस पूरे आ, आ, अगर एनालिसिस करके हम कुछ चीजें निकालें तो ये निकलती है कि बीजेपी की स्थिति देखो बहुत मजबूत है।
जी।
अब रही दूसरी बात, दो बड़ी जो पार्टियां हैं सपा और बसपा, इन लोगों के लिए खोने के लिए कुछ ज्यादा कुछ है नहीं इस चुनाव के लिए। अगर एक सीट सपा के खाते में चली जाती तो बहुत बड़ी उनकी एक आ, आ, सफलता मानी जाएगी। और दूसरी जो सीट है, जो 12 सीटों में जो लास्ट सीट जो 12वीं बच रही है, अगर वॉक ओवर दे के अगर बसपा में चली जाती है या दूसरे ऐसे लोग हैं उनके साथ अगर साथ दे दें तो मुझे लग रहा बहुत बड़ी एक उपलब्धि बसपा के लिए होगी।
तो जाएगी जाएगी।
अभी धर्मवीर चौधरी साहब बोल रहे हैं कि हम तो बहन जी को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं। मुझे लग रहा है देखो इन चुनावों से आप एक प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री के लेवल की चीजों को नहीं जोड़ सकते। हाँ, 2022 का बिल्कुल आपका चुनाव नजदीक है, बिल्कुल दहलीज पे आप लोग हैं। उन चुनावों की आपकी तैयारी क्या है, आपकी स्ट्रेटेजी क्या है, आप किस तरीके से चुनाव की रणनीति आप बना रहे हैं, उससे आप एक अनुभव अपना एक जो है वो निकाल सकते हो कि हमारी तैयारी किस दिशा में जा रही है। बहरहाल इन चुनावों को लेके मुझे लग रहा है पंकज जी बड़ी भ्रम की स्थिति होती है आम लोगों को लोग के बीच में। वो समझ ही नहीं पाते कि ये चुनाव हर छह महीने में चुनाव होते हैं, कभी एमएलसी चुनाव, कभी शिक्षक चुनाव, कभी विधानसभा चुनाव, इस तरीके सारी चीजें।
बिल्कुल होती है,
मुझे लग रहा है ये जो 100 जो सदस्य हैं, जो विधानसभा के सदस्य चुने जाते हैं, जिसमें अड़तीस विधानसभा से आते हैं, छत्तीस निर्वाचन स्थानीय निकायों से आते हैं, फिर आठ शिक्षक होते हैं, आठ स्नातक होते हैं, तो कुल मिला के जो सौ की जो संख्या होती है, कभी कभार हमें लगता है जो जी, जो कभी-कभी हमें ये लगता है कि जैसे पूरे देश में एक चुनाव एक की बात जब कही जा रही है तो मुझे लग रहा है वो दिशा बहुत अच्छी है।
मनोनीत भी होते हैं दस।
आदमी ना नेता भ्रमित हो ना जनता परेशान हो, इस दिशा में अगर एक ही चुनाव
सवाल ही नहीं उठता, बकायदा बात
नहीं, ये गणित, ये गणित क्या कहता है ना, हम ये समझना चाह रहे हैं।
हो जाए तो मुझे लग रहा है इसमें
बसपा ने दो पर्चे तो खरीद लिए, लेकिन आ, किस बिना पर खरीदे?
एक चुनाव ये ना तो बहुत ही
थोड़ा
नहीं, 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 ये देखो इसमें, इसमें हमें समझने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एक अभी मेरे को पैनलिस्ट ने ये कहा कि अभी हम अपनी योजना नहीं बताएंगे, तो ये उनके इन शब्दों के पीछे बहुत कुछ राज छिपा हुआ है।
खतरनाक बात है भाई, ऐसे पासे बोले ये।
ये जो अपनी स्ट्रेटेजी जो है, स्ट्रेटेजी वो बताना नहीं चाह रहे हैं कि हम लोग किस तरीके से चुनाव में जाएंगे, क्या हमारी रणनीति होगी, क्योंकि ये लोग दो पांच छह सालों से जो चाहे सपा की हो, चाहे बसपा की हो गई, चाहे कांग्रेस की हो गई, दूसरी पार्टियों की जिस तरह की तैयारी होती, उन तैयारियों को भाप के भाजपा आगे बढ़ती थी।
जी
अब मुझे लग रहा है ये अपनी तैयारी नहीं बता पाएंगे और ना ही बताने की कोशिश करेंगे, कुछ डिस्क्लोज नहीं करेंगे कि हमारी तैयारी कैसी है।
ठीक, चलिए मैं आपके पास आऊंगा रमेश ठाकुर जी, मैं आपके पास आऊंगा, थोड़ा इंतजार कीजिए, और भी बहुत कुछ जानना है आपसे, लेकिन सिंघल साहब के पास चलते हैं। भारतीय राजनीति में नीरज सिंघल जी, क्या इस छुपम छुपाई के लिए जगह है, क्या इस पर्देदारी के लिए जगह है जो पर्दा आज किया जा रहा है? हॉर्स राइडिंग जैसी बातें आम हो चली हैं कि आज चुनाव पर्दे के पीछे क्या होता है, हम रणनीति सामने बताएंगे नहीं, पीछे से हम क्या गोल खिलाएंगे वो आप चुनाव के नतीजों में देखिएगा।
सर, इसमें एक बहुत अच्छी चीज़ होती है जब इस तरह की डिबेट होती है और पब्लिक उसको देख रही होती है और जब खुलकर लोग हॉर्स ट्रेडिंग और इस तरह की बातें करते हैं तो वो बेसिकली पब्लिक को एडुकेट कर रहे हैं। और अब आप देखिए कि हमने इतने भी चुनावों में जब भी हम देखते हैं तो होता क्या है कि कोई भी अपनी रणनीति नहीं बताता, हर कोई अपनी अपनी रणनीति प्लान करता है, लेकिन जब चुनाव ख़त्म हो जाता है और जो पार्टी हार जाती है तो वो कहती है अब हम अपना आत्ममंथन करेंगे कि हमसे गलती कहाँ हुई। <laughs> तो ये एक बहुत बड़ी विडंबना है कि, और एक ये भय का जो माहौल आज देश में पैदा किया जा रहा है, ये सबसे गलत होता है। हम आजकल देखते हैं कि अब जैसे रणनीति हम नहीं बताएंगे या हम बाद में आत्ममंथन करेंगे। देखिए, जनता समझदार हो गई है और अब ज़रूरत है राजनेताओं को भी थोड़ा समझदारी से।
जी। सर, अब एमएलसी एमएलसी चुनाव को लेकर सवाल, उस सवाल का जवाब भी आपसे ही चाहिए होगा, क्योंकि जिस तरह की स्थिति बन रही है, जीत एक सीट को लेकर होनी है और वो सीट किसके खाते में जाएगी, किस तरीके से जाएगी, आप अपने चश्मे से बताइएगा देखकर, क्योंकि सियासी पार्टियां कुछ बोलने को तैयार नहीं है, लेकिन उन सबसे इतर सच्चाई यह है कि अपने बलबूते पर कोई भी पार्टी इस स्थिति में नहीं है कि उस एक सीट को जीत पाए।
सर देखिए, जो चुनावी समीकरण रहे हैं पिछले, learning from the past you know गठबंधन और उसके बाद फिर वो प्रतिस्पर्धा की जो स्थिति बनी है, तो जैसा uh, पंकज जी आपने खुद ही कहा कि एक दस सीटें भाजपा की या फिर ग्यारहवीं सीट भाजपा अपना उम्मीदवार उतार सकती है या फिर वो, हाँ, exactly
जी, वॉकओवर दे सकती है बसपा को, जैसा राज्यसभा चुनाव के दौरान देखा गया था, वो चाहती तो कुछ ना कुछ हो सकता था, लेकिन कोशिश ही नहीं की गई।
exactly exactly एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो वो समीकरण जब चुनाव के नज़दीक हम पहुंचेंगे तो उस टाइम क्या फेरबदल होती है, ठीक है।
हम्म
जैसे अभी कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि भाई जो हमें अप्रोच करेगा हम उसे सपोर्ट करने की सोच सकते हैं, वो आला कमांड डिसाइड करेगी। तो ये वाला जो समीकरण है, ये I think this is lil too early to say anything on this. But what you are saying that your, I agree with your observation कि
नहीं, इस चुनाव में अग, अगर कोई गलवैया करता है जी, इस चुनाव में अगर कोई गले मिलता है, कोई किसी को सपोर्ट करता है, उस बिना पर, उस बुनियाद पर हम आगे देख सकते हैं पंचायत चुनाव, आगे देख सकते हैं विधानसभा चुनाव, शायद एक ट्विनिंग बन जाएगी और कोई बात चल रही होगी और अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी, तो शायद आगे भी वो साथ साथ रहें, ये हो सकता है क्या?
हम्म यस, वो आगे क्या, यस, बस। तो यहाँ पे अगर कोई साथ जुड़ेगा तो वो आगे की रणनीति सोच के जुड़ेगा।
जी, आगे की रणनीति सोचकर जुड़ेगा।
जी।
रणनीति तो आगे इतनी देखी जा रही है। चौधरी साहब, आपके पास एक बार फिर आ रहा हूं। रणनीति तो यह है कि आप प्रधानमंत्री तक की कुर्सी पर नजर गड़ाए बैठे हैं, जो प्रधानमंत्री बनाएगा उसी के साथ आप जाएंगे। लेकिन उन सबसे इतर सबसे महत्वपूर्ण और मौजूद सवाल आज के दौर में तो यही है कि एमएलसी चुनाव में समाजवादी पार्टी को आप किस तरीके से टक्कर देंगे, क्योंकि जिस दौरान राज्यसभा चुनाव हुआ, राज्यसभा चुनाव के दौरान बसपा सुप्रीमो मायावती ने कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ वो जाएंगे नहीं, चाहे उनको जाना पड़े बीजेपी के साथ। क्या इस बात को हम यहां रख सकते हैं एमएलसी चुनाव के दौरान?
नहीं नहीं, पंकज जी, एक तो बहन जी ने कभी ये नहीं कहा कि हम बीजेपी के साथ जाएंगे।
जी रमेश ठाकुर इस बात को पुख्ता करेंगे।
ये प्रेस, पत्रकार और
चलिए आप बोलिए।
नहीं, राज्यसभा चुनाव के लिए कहा था भाई, नहीं नहीं, राज्यसभा चुनाव के लिए कहा था, झूठ बोल रहे हैं।
मीडिया, मीडिया वाले ही अफवाह उड़ाते रहते हैं। तो बहन जी का कोई, बहन जी ने बल्कि फिर बाद में प्रेस में ये भी कहा था कि जो संकीर्ण ताकतें हैं उनको हम, उनके साथ हम कभी नहीं जाएंगे। तो ये प्रेस, प्रेस वाले जो हैं खामा खा की बात ना करें तो ज़्यादा बेहतर है।
जी नहीं, आप किसी के साथ जाएंगे नहीं, आपके साथ कोई आएगा नहीं, तो फिर भी आप, आप
पहले
और,
कह, आप जीत का सपना
कहा ही नहीं, बाद में
और
देख रहे हैं, आप प्रधानमंत्री का सपना देख रहे हैं, ये कैसे संभव है धर्मवीर चौधरी?
नहीं नहीं, ये बहुजन समाज की ताकत है, ये लोकतंत्र की ताकत है। जब इसमें एक चाय वाला प्रधानमंत्री बन सकता है तो क्यों बहन जी प्रधानमंत्री नहीं बन सकती?
जी नहीं, हमने तो ये नहीं कहा प्रधानमंत्री की बात नहीं हो रही, बात हो रही है एमएलसी की, और एमएलसी की एक सीट है, एक सीट की लड़ाई में बसपा अपने आप को कहां देखती है और किस हिसाब से देखती है?
हाँ तो देखिए पंकज जी, पंकज जी, ये जो एमएलसी का 12 सीटों का चुनाव हो रहा है, आप ये जो चुनाव जो आज निर्वाचित एमएलसी हैं उसमें 12वें नंबर पे गाजियाबाद के प्रदीप जाटव बीएसपी के प्रत्याशी थे।
जी। जी।
मैं पुरानी बात बता रहा हूं आपको।
जी।
और 12वीं सीट हमने निकाली थी, 12वीं सीट भी हमने निकाली थी।
हम्म।
तो कोई ऐसी अभी रणनीति का खुलासा, सारी रणनीति का खुलासा मैं आपके चैनल पे ना करूं तो ज्यादा बेहतर है।
नामांकन का दौर शुरू हो चुका है जनाब, नामांकन का दौर शुरू हो चुका है।
हाँ,
आप रणनीति का खुलासा, यानी कि रणनीति कोई है, आप खुलासा नहीं करना चाहते हैं, और ये पर्दे के पीछे वाली जो राजनीति है ये जनता इसको बखूबी समझती है।
अभी
चौधरी साहब,
अभी समय आने दीजिए, समय आने दीजिए, सारी रणनीतियां आपके सामने आ जाएंगी। समय आने दीजिए।
इसमें आम जनता ने तो वोट करना नहीं है, इसमें आम जनता ने तो वोट करना नहीं है।
नहीं नहीं, आम जनता वोट नहीं करेगी, लेकिन सारी रणनीति आपके चैनल पर खुलासा भी नहीं होगा।
जी
समय आने दीजिए पंकज जी।
जी।
और जो दलित विरोधी ताकतें हैं उन वो अपने मंसूबों में पिछले राज्यसभा के चुनाव में भी पराजित हुई हैं और वो आगे भी चुनाव में पराजित होंगी।
हम्म। चलिए ये बता दीजिए दलित विरोधी ताकतें कौन सी हैं, हम समझ जाएंगे इसी से कि ये, ये दलित विरोधी हैं तो ये आपके साथ नहीं है।
मैं आपको बता दूं,
आप ये बता दीजिए दलित विरोधी कौन सी है, आप नाम तो लेंगे ना किसी का, लीजिए, लीजिए नाम लीजिए।
जो दलित विरोधी ताकतें पिछले राज्यसभा के चुनाव में लगी हुई थी, जो दलितों के घोर विरोधी पार्टियां हैं, उन पार्टियों को सबक जरूर सिखाया जाएगा।
हम्म जी
ये बहुजन समाज के लोगों की ताकत है। और आप देखिएगा आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी इस रणनीति का खुलासा बहुत जल्द करेंगी।
नहीं, कितनी पार्टियां हैं आप नाम मत लीजिए, ये बता दीजिए, एक दो तीन चार पांच, कितनी पार्टियां हैं?
नहीं, ये सारे दलित विरोधी हैं, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी हो।
शौकत
इन्होंने तो दलितों का बहुत नुकसान किया है। जो बाबा साहब के सपने थे उनको चकनाचूर किया इन पार्टियों ने।
जी शौकत अली आपके पास आ रहे हैं, इशारा आपकी तरफ भी था।
इस देश के लिए, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो बीजेपी हो, ये मनुवादी ताकतें हैं, ये समाजवादी पार्टी के लोग बैठे हैं, इन्होंने किस तरीके से राज्यसभा
राज्यसभा चुनाव का जिक्र किया चौधरी साहब ने।
पंकज जी,
S C S
के चुनाव में एक
पंकज जी,
T act किसने बनाया था?
दलित के बेटे को हराने के लिए काम किया,
पंकज जी,
नहीं
ये पूरे देश ने देखा।
S C S T act किसने बनाया था
लेकिन बहुजन
नहीं, शौकत अली साहब,
और S C S T act को डाइल्यूट किसने किया था, बताइए भारती जी।
समाज की ताकत को भी देश ने देखा कि कैसे आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी ने राज्यसभा के चुनाव में इनको
पंकज जी,
शौकत अली, शौकत अली जी, राज्यसभा चुनाव का जिक्र हो ही गया, हमने नाम भी दे रखा था और मैंने जिक्र भी किया था, कहीं ये राज्यसभा चुनाव पार्ट टू तो नहीं है।
परास्त।
जिस तरह की रणनीतियां बनी राज्यसभा चुनाव के दौरान और स्थिति लास्ट लास्ट में आकर कैसे बदली वो सबने देखा, और धर्मवीर चौधरी ने जिक्र भी कर दिया राज्यसभा चुनाव का। क्या वैसा ही कुछ होने वाला है यहां पर भी?
देखिए धर्मवीर, पंकज जी, धर्मवीर चौधरी जी को शायद याद ही नहीं है। जिस पार्टी के नेतृत्व में वह काम कर रहे हैं उनको अपने नेता के बयान याद नहीं है। साफ तौर पे बहुजन समाज पार्टी के नेता ने कहा था कि अगर हम अब मुझे बदला लेने के लिए मैं भाजपा के साथ चली जाऊंगी। तो अब उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और धर्मवीर चौधरी जी साफ तौर पे कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा कोई बयान ही नहीं दिया। जब बयान नहीं दिया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की थी?
जी।
बयान दिया था इसीलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उनको अपने नेता के बयान नहीं है। देखिए, बहुजन समाज पार्टी बड़ी विपरीत, वो एससीओ को लेके इतना प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। अरे सर्व समाज की बात करने वाली आज दलित पे अटक गई है पार्टी, वो दलित से उभर नहीं पा रही। सर्व समाज की बात करने वाली सिर्फ दलित पे अटक गई। देखिए, समाजवादी पार्टी की जो, जो समाजवादी पार्टी का जो स्टैंड है पंकज जी, हम बार बार कह रहे हैं कि हम अपनी लड़ाई सही तरीके से लड़ रहे हैं और जीत कर आएंगे।
जी।
आज भारतीय जनता पार्टी के पास इतने मत नहीं है कि वो जो है दस के दस जिता लाए, वो भी नौ पे हैं, एक पे उनका भी कंफ्यूजन बना हुआ है।
जी नहीं, अपना दल के हैं, क्यों नहीं अपना दल का मिलाएंगे तो हो जाएगा।
अभी ग्यारहवां उनका आ, सुन लीजिए, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, मिलाने से पहले उनको पूछें तो उनका मत ठीक है या नहीं ठीक
जी।
नहीं, आपके पास कुछ बताने के लिए है नहीं शौकत भाई, आपके पास बताने के लिए कुछ है नहीं, मैं आपको बता दूं।
है। अरे राजभर जी उनके साथ से चले गए, पता नहीं आ, अपना दल के लोग भी ना चले जाएं। तो नारायण सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, हमारे पास बताने के लिए, इसलिए मैंने कहा ना आप नौ जिता आएंगे, एक आपका रुक जाएगा, उस पर गुणागणित करते रहेंगे आप। तो अभी आप जाइए, उनसे पहले बात कर
नहीं नहीं, आप दो
ये धर्मवीर
लीजिए, उसके बाद अपनी सफाई
कैसे जिताएंगे आप बता दीजिए,
चौधरी बात कर रहे हैं आपसे।
पेश करिए। ग्यारहवां प्रत्याशी आपने घोषित नहीं किया और आप बात कर रहे हैं।
आप दो कैसे जिताएंगे आप बता दीजिए ना, आपके पास वोट तो नहीं है दो के, आप बताइए दो कैसे जिताएंगे।
हमारे पास जो ताकत है हम उसका इस्तेमाल करेंगे, हम जीत कर आएंगे।
आपके पास दो सीटें जिताने के पर्याप्त विधायक नहीं है, तो आप कैसे जिताएंगे बता दीजिए आप।
ये आपको आश्वस्त किए दे रहे हैं इस बात से, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आप अपनी चिंता करिए, भारतीय जनता पार्टी को अपनी चिंता करनी चाहिए, भारतीय जनता पार्टी को अपनी चिंता करिए, वो पूरे दस नहीं कर
मैं तो आपसे पूछ रहा हूं, देश की जनता, प्रदेश की जनता देख रही है टीवी की डिबेट।
शौकत अली जी चिंता कर रहे हैं चौधरी साहब, धर्मवीर चौधरी बसपा वाले, और चिंता हो रही है समाजवादी पार्टी की।
पाएंगे, ग्यारहवां इसीलिए दे नहीं रहे, संदेह है ना। देखिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए,
आपसे पूछ रहे हैं धर्मवीर चौधरी की आप कहां से एक सीट को और जीत पाएंगे? ये बीजेपी वाले नहीं पूछ रहे हैं, ये बसपा वाले पूछ रहे हैं।
अरे धर्मवीर चौधरी जी साहब पूछ रहे हैं, धर्मवीर चौधरी सुन लीजिए, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए, सुन लीजिए, पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, मैं समझ नहीं पाया था।
ये पुराने जख्म है जो कुरेदे जा रहे हैं आज।
<laughs> सुन लीजिए पंकज जी, पंकज जी, मैं समझ नहीं पाया था कौन बोल रहा है, क्योंकि आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी।
जी जवाब दीजिए सर।
पंकज जी, बहुजन समाज पार्टी तो उसमें बात ही ना करें। पंकज जी, बहुजन समाज पार्टी तो उसमें बात ही ना करें, वो खुद दूसरों के अधीन है।
नहीं नहीं, आप बताइए, बताइए, ये प्रदेश की जनता भी जानना चाहती है चैनल के माध्यम से कि आप दो कैंडिडेट कैसे जिताएंगे, बताइए आप।
अगर सुन लीजिए, सुन लीजिए ना, आप खुद दूसरों के अधीन हैं, पर्चे खरीद के बैठे और इंतजार कर रहे हैं कि कुछ कुछ भारतीय जनता पार्टी बोल दे, कुछ हमें आश्वासन मिल जाए। आप दूसरे के इंतजार में बैठे हैं, आप तो बात ही मत करिए, आप गिनती में भी नहीं है, आप गिनती योग्य भी नहीं कि गिनती करा ले जाएं अपनी, तो आप अपनी बात ही मत करिए, आप अपनी बात ही मत करिए।
मैं पूछ रहा हूं कि आप दो कैंडिडेट कैसे जिताएंगे, आप बताइए ना। आप धोखा दे रहे हैं दलित, आप धोखा दे रहे हैं ओबीसी समाज को राजेंद्र चौधरी के रूप में, आप माइनॉरिटीज को धोखा दे रहे हैं।
आप इसलिए अपनी बात मत करिए कि आप गिनती में भी नहीं। भारतीय जनता पार्टी का सहारा लेकर बैठे हुए हो, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कह दिया है कि हम बहुजन समाज पार्टी के साथ नहीं है।
दोनों लड्डू हाथ में नहीं आएंगे आपके।
नहीं शौकत अली जी, आप अगर दूसरे से पूछेंगे तो दूसरा भी आपसे पूछेगा।
सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना, अरे आप पहले अपनी चिंता करिए।
दूसरे से आप पूछेंगे तो दूसरा आपसे भी पूछेगा।
पहले आप अपना ही बता दीजिए ना, दूसरों से तो बाद में पूछिए।
देखिए, मैंने कहा ना, हमने कहा ना, हम हैं, हम हैं दमदारी से, हम सुन लीजिए पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी, हम कह रहे हैं ना, हम हैं, हम लड़ाई में हैं, इसलिए दमदारी से अपनी बात कह रहे हैं और हमारे दोनों प्रत्याशी जीत कर आएंगे पंकज जी।
शौकत अली जी, आपसे पूछा जाएगा कि दो में से आप एक कैसे जिता रहे हैं। हाँ, और आप, आपको इस बात का जवाब देना होगा।
बहुजन समाज पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ जो समझौता कर रही है, जो कमरे के अंदर बैठ के समझौता, हिडन समझौता कर रही है, वो समझौता भी कहीं ना कहीं फेल नजर आएगा।
खरीद के लाएंगे क्या कहीं से आप? आप कहीं से खरीद के लाएंगे विधायकों को? नहीं नहीं, कहां से खरीद के लाएंगे आप बताइए,
चुनाव हो जाने दीजिए, तीस तारीख के बाद आप देखिएगा।
शौकत अली जी
अरे आपको चिंता करने की जरूरत नहीं हो सकता आपके विधायक वोट दे दें, आप चिंता मत
जी
आप कहां से खरीद के
करिए।
नहीं,
लाएंगे?
ऐसा ना हो आप गुड़ा गणित में भाजपा के पीछे पीछे भागते रहो और जो विधायक आपके हो हमें वोट दे जाएं।
दिलचस्प बात यह है कि मौजूदा वक्त में बसपा को यह शायद मालूम नहीं कि उसके पास
तो इसलिए आप
आप
कितने विधायक हैं।
चिंता विंता मत करिए धर्मवीर चौधरी जी, अपने नेता के बयान थोड़ा गूगल पे चेक करिए जाके, आप चिंता मत करिए, चिंता मत करिए धर्मवीर चौधरी जी, आपके भी नेता आ जाएंगे, आपके भी नेता आ जाएंगे, बहुत सारे लोग आ गए हैं और
आप राज्यसभा के चुनाव में भी आपके मंसूबे फेल हो गए थे, राज्यसभा के चुनाव में आपके मंसूबे फेल हो गए थे और आप फिर दोबारा आपके मंसूबे फेल होंगे।
नहीं, ए, एक मिनट शौकत अली जी, शौकत अली जी एक मिनट रुकिएगा,
आप खत्म होने के कगार पे हैं, आप अपनी चिंता न करिए, आप खत्म होने के कगार पे हैं।
खत्म होने के बाद समाजवादी
एक मिनट रुकिए। धर्मवीर
खत्म होना, खत्म होने
पार्टी कर
चौधरी जब स्क्रीन पे
की कगार पर तो
रही है।
है तो एक सवाल उनसे बनता है।
समाजवादी पार्टी है, शिवपाल जी डंडा लेके घूम रहे हैं आपके पीछे।
खत्म होने
जी रुकिए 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 रुकिए।
खत्म होने के बाद सपा कर रही है।
धर्मवीर चौधरी जी, एक बात बताइएगा, मौजूदा वक्त में बसपा के पास क्या पूरे 18 विधायक हैं या फिर नहीं है?
नहीं, बिल्कुल है, क्यों नहीं है?
पक्का ये है ना? देख लीजिएगा, बाद में पता लगे कि आधे चले गए उधर और कुछ गड़बड़ हो गया।
अठारह कहाँ, अभी तो कितने जा चुके हैं
ये ये प्रेस वाले जो है बहुजन समाज पार्टी का, ये धन्ना सेठों का सपोर्ट करते हैं प्रेस वाले, बहुजन समाज का कहाँ सपोर्ट करते हैं ये?
जी जी,
अरे लो पंकज जी, पंकज जी एक सीधा आरोप आप पे भी
आप तो कहेंगे कि आप तो पिछली बार भी हमको नहीं काउंट कर रहे थे।
प्रेस और
बहुजन समाज
हो गया।
मीडिया को तो बख्श दो जनाब।
पार्टी को तो प्रेस भी अंडर एस्टिमेट करके चलती है, लेकिन ये बहुजन समाज की ताकत है।
हमने तो सीधा सा सवाल पूछा है कि आपके पास वो 18 के 18 विधायक बचे हैं, कहीं राज्यसभा चुनाव जैसी स्थिति ना हो जाए।
अरे राज्यसभा चुनाव नहीं, उससे पहले एमएलसी का चुनाव भी हम जीते थे, आदरणीय भीमराव अंबेडकर जी एमएलसी बने थे।
जी जी, उवैद नासिर साहब आपके पास मैं आ रहा हूं।
प्रेस को तो हम समय समय पर बताते रहते हैं, लेकिन ये प्रेस वाले भी किसका गुणगान करते हैं मैं बखूबी जानता हूं पंकज जी।
जी देखिए जनाब, आप आप लाख तोहमत लगा लीजिए, लेकिन सवाल का जवाब तो आपको देना ही पड़ेगा। सवाल का जवाब आपको देना ही पड़ेगा कि आपके पास कितने विधायक हैं, और कल को यह स्थिति यह ना हो कि आप उसी कुर्सी पर बैठकर यह बताएं कि हाँ 10 बागी हो गए, 8 बागी हो गए, 6 बागी हो गए, और खबर अगर हमसे पूछेगा तो हम बताएंगे आपके पास कुल संख्या 10 की है।
जब राज्यसभा के चुनाव में पंकज जी आपने मुझसे पूछा था कि कैसे जीतेंगे, तो हमने कहा था कि देखिए समय आने दीजिए, हम जीतेंगे और आपको पता चल जाएगा, और हम जीते तो आपको पता लग गया।
आपकी आपकी रणनीति के हिसाब से नहीं जीते, अगले का पर्चा खारिज हो गया इसलिए जीत गए।
नहीं तो पर्चा, पर्चा अगर वो पर्चा, पर्चा अगर वो गलत भरेंगे तो निर्वाचन आयोग खारिज करेगा, वो स्वतंत्र बॉडी है।
आपने खारिज करा तो बोल दीजिए। उवैद नासिर साहब आपके पास आ रहा हूं। अब ये क्रेडिट भी खुद ले रहे हैं, धर्मवीर चौधरी जी क्रेडिट खुद ले रहे हैं कि देखिए राज्यसभा चुनाव के दौरान क्या हुआ था, गौतम जी कैसे जीत के चले गए, और ये इन्होंने वाकई में कहा था कि जीतेंगे, लेकिन पत्ते तब भी नहीं खोले थे। नासिर साहब
जी।
उबैद नासिर जी, आप तक आवाज पहुंच रही है?
जी आई।
पत्ते खोलेंगे नहीं लेकिन जीत जरूर मिलेगी। अब वो कौन सी किताब है जिसके पन्ने पलटे जाएंगे और कौन सा वो गुणा गणित और कौन सा वो फॉर्मूला है जिसे जोड़कर पर्दे के पीछे ये बताया जाता है कि दो पर्चे खरीदे हैं, एक तो जरूर जीतेगा। क्या आपके पास भी कोई ऐसी बुक है, कोई ऐसा फॉर्मूला है कि आप फलाने के साथ जाएंगे उसकी जीत हंड्रेड परसेंट होगी?
नहीं नहीं नहीं, हमारे पास ऐसा कोई गणित नहीं है और ना हमारा इतना बड़ा स्टेक है। हमारे पास कुछ पांच एमएलए है और वो हमने जैसा कि कहा हाई कमांड डिसाइड करेगा कि वो लोग किसको सपोर्ट करें।
जी।
लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त सबसे पुअर पोजीशन में जो है वो बीएसपी है। बीजेपी भी उनको पोच करेगी और सपा भी उनको पोच करेगी। उन्हीं के एमएलए में तोड़फोड़ करके कोई ना कोई अपनी नैया पार कराएगा, चाहे वो अपना ग्यारहवां कैंडिडेट जितवाए, चाहे ये अपना दूसरा कैंडिडेट जितवाए। बहुत ही मतलब स्टेक पे जो है वो बीएसपी के कैंडिडेट ही एमएलए ही हमको दिखाई देते हैं कि उन्हीं में ज़्यादा तोड़फोड़ होगी। ये मेरी एक छोटी सी ऑब्जर्वेशन है।
नहीं वैसे साहब एक एक बात और है, ये जी, ये ये आपके पास पांच एमएलए हैं, उसमें से बागी भी आजकल सुर निकल कर आ रहे हैं, पूरे पांच बचे हैं या नहीं अभी ये थोड़ा बता दीजिएगा, आपको ज्यादा जानकारी हो।
रह गया कांग्रेस का स्टैंड तो क्लियर है कि हमारे पांच एमएलए हैं। जी नहीं नहीं, बागियों को नहीं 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 आज की तारीख में आपको बता दूं कि बागियों को निकाल के हमने पांच बताए हैं।
जी।
वैसे तो हमारे सात आठ होते, लेकिन बागियों को निकाल के हमने हमने पांच बताए हैं और हमारे पांच सॉलिड हैं आज की तारीख में।
जी। जी, पांच आपके पास पूरे हैं और वो पांच कहाँ जाएंगे ये आप भी नहीं बताएंगे क्योंकि आपके पास भी अभी आला, आला कमान से, हाई कमान से और हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, ठीक है।
ये हाई कमांड बताएगा, ये हाई कमांड डिसाइड।
विवेक सिंह आपके पास आ रहा हूँ, थोड़ा सा इस स्थिति से पर्दा उठाइएगा।
Yes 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 please.
अक्सर ये बार बार कहा जाता है कि बीएसपी बीजेपी के साथ जुड़ी हुई है और राज्यसभा चुनाव के दौरान भी स्पेस दिया गया, चाहते तो शायद कुछ और हो सकता था या अपना उम्मीदवार खड़ा ही कर देते और ये लगता कि नहीं बसपा के साथ नहीं है, ऐसा तब भी नहीं हुआ और अब भी होने की गुंजाइश कहीं दिखती नहीं है। क्या ये समझ लिया जाए कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंदर खाने चल रहा है? और वो बाइट तो आपको याद होगी, बसपा वालों को शायद ना हो, आ, बसपा सुप्रीमो मायावती ने तब क्या कहा था?
देखिए पंकज जी, भारतीय जनता पार्टी का अभी तोड़फोड़ का ऐसा तो कभी आज तक का वो कोई रहा नहीं है कि कोई कैंडिडेट का यहाँ पर तोड़फोड़ करके लाया जाए। लोग राज्यसभा राज्यसभा चुनाव के राज्यसभा चुनाव के टाइम पे
ये देश तोड़ रहे हैं, ये देश तोड़ रहे हैं, ये तो देश को तोड़ रहे हैं, किसानों को तोड़ रहे हैं। ये तो बीजेपी का चाल चरित्र चेहरा गरीब के लिए कैसा है ये पूरा देश देख रहा है आज की डेट में।
देखिए किसान का सुप्रीम कोर्ट में मैटर चला गया है, वो आप
भैया तोड़ने की बात मत करो विवेक भाई, प्लीज
अन्नदाता भूखा मर रहा है।
अन्नदाता के ऊपर
तो ये
तोड़ने की बात मत करो, हाथ करने
हथियार रख के मत चलाइए, अन्नदाता
ये ये जो है
की बात मत करो
को दिक्कत नहीं है,
इनकी नीति और रीति क्या है
यार, चैंपियन बन गया हो इसमें।
खालिस्तानी उसमें क्या कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी
पूरा देश देख रहा है पंकज जी।
Please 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 please
दिया गया है।
बड़ा दुर्भाग्य है
Vivek Singh, Vivek Singh ji, तोड़फोड़ की बात मत कीजिए,
जिस तरीके से जो भी आप कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी गया है, सुप्रीम कोर्ट के
नासिर साहब,
पीएचडी कर लिया है आप लोगों ने इसमें।
अंदर आप सुप्रीम कोर्ट उस चीज को देख रहा है।
अब तो ये बातें आम हो चली है, पहले तो पर्दे के पीछे हुआ करती थी, अब तो सीधे सीधे कहा जाता है, तोड़ते हैं, फोड़ते हैं, मारते हैं, काटते हैं, छीनते हैं, इधर से उधर ले जाते हैं, पैसे देते हैं।
देखिए बहुजन समाज पार्टी की अपनी अलग समस्या होगी, उनकी क्या है, वो अपने कैंडिडेट बचाएं नहीं बचाएं, कहाँ कहाँ अपने विधायक बचा पा रही, सपा से बचा
अरे पूरा देश
नहीं,
पा रही कि नहीं बचा
बेच डाला
आपके
पा रही,
आपने,
एक सीट को लेकर हम जानना चाहते
हमने हमारे
पूरा देश बेच
हैं स्थिति
हमसे कोई लेना
डाला
आपके बारे में।
देना नहीं है।
आपने,
भारतीय जनता पार्टी अपने 10
विनय सिंह प्लीज।
पूरा देश बेच बेच डाला।
कैंडिडेट के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर रही है।
इस लोकतंत्र को आप कमजोर कर रहे हैं।
धर्मवीर जी,
हमारा जब लिस्ट आएगा आपके सामने लिस्ट रहेगी।
अन्नदाता भूखा मर रहा है, कोरोना काल में
धर्मवीर चौधरी
देखिए,
मजदूर भूखे मर गए।
जी प्लीज़ सर।
अन्नदाता के ऊपर हथियार रख के आपके पास कुछ नहीं बचा, आप अन्नदाता को आगे करके अपने अपनी
नहीं,
इस देश को, लोकतंत्र को कमजोर कर रहे हैं आप।
चीजों को भुनाने की कोशिश कर रहे हैं।
विवेक सिंह, एमएलसी चुनाव प्लीज, एमएलसी चुनाव, एमएलसी चुनाव का मतलब एक सीट, जो एक सीट के लिए लड़ाई है नाक की, वो एक सीट क्या बीजेपी उस पर भी अपनी दावेदारी पेश करेगी या फिर नहीं करेगी?
देखिए एमएलसी चुनाव में पंकज जी, देखिए मैं आपको बताता हूँ, पंकज जी, पार्लियामेंट हम डिबेट की शुरुआत में मैंने बोला है, सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड जो हमारी अपनी है वो जो निर्णय देगी, क्योंकि अभी प्रत्याशियों का नाम ही फाइनल नहीं हुआ है, तो जब तक वो आ नहीं जाता मैं किस किस स्थिति में आपको यहाँ पे ये वो चीज बता सकता हूँ।
जी नहीं, ये इसलिए मैं इस बिना पर मैं सवाल कर रहा हूं, आप बोलेंगे कि, कि उम्मीदवार आए नहीं है, आप सवाल कैसे कर रहे हैं?
हमारी दस सीटें हैं, हमारी द...
पर्चे आपने दस खरीदे हैं,
नहीं, हमारी दस सीटें हैं, हमने दस पर्चे
गुजरात से आयातित, गुजरात से
ग्यारह ग्यारहवां नहीं खरीदा है
खरीदे हैं, दस पर्चे हमने खरीदे हैं, हमारे दस दस पर्चे हमने खरीदे, हमारे दस कैंडिडेट कंफर्म है, हमारे द, हमने दस
आयातित करके ये आईएएस अफसरों को ला रहे हैं एमएलसी के चुनाव में। कार्यकर्ता कहाँ जाएँगे इनके?
चौधरी साहब।
पर्चे खरीदे, हमारे दस कैंडिडेट हम किए, हमने तो ग्यारहवां पर्चा भी नहीं लिया है, हमने तो अपने दस पर्चे लिए, हम अपने दस उम्मीदवारों को लेकर आ रहे हैं।
जी
उसके आगे का अगर कोई निर्णय लेता है तो सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड अगर लेती है।
नहीं, बाकी के बचे हुए जो विधायक हैं, सरप्लस जो आपके पास है, जो आपने ब्याज स्वरूप रखा हुआ है, वो वो किसे देंगे आप, वो किधर जाएगा?
जी देखिए, ये ये केंद्रीय, देखिए ये के, ये केंद्रीय नेतृत्व डिसाइड करता है, ये डिसाइड करने वाला विवेक सिंह कोई नहीं होता। हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड जो डिसाइड करेगा कि किस किधर जाना है, किसको समर्थन करना है या न्यूट्रल हो जाना है, ये ये केंद्रीय नेतृत्व के ऊपर डिपेंड करता है।
जी।
यहाँ बैठ के मैं मैं भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी को चला नहीं रहा, लेकिन ये मैं आपसे कह सकता हूं हमने दस पर्चे खरीदे हैं और हाँ, ओ सॉरी दस पर्चे लिए हैं और वो दस पर्चे पे हम आगे चल रहे हैं।
जी। बड़ा बड़ा दिलचस्प है ये चीज जाना। देखिए विवेक, आप समझिए इस चीज को, देखिए आप लोग क्या होता है ना, दूसरी पार्टी के बारे में आपको पूरी जानकारी है, अपनी पार्टी के बारे में हाईकमान, अपनी पार्लियामेंट्री बोर्ड, अपने बारे में फलां।
नहीं देखिए, हमने जब दस पर्चे लिए हैं तो हम तो दस पर्चे की बात कर रहे हैं पंकज जी।
देखिए ना, ये एक चीज हम आपको बता रहे हैं, रमेश ठाकुर जी के पास हम जा रहे हैं, वो तमाम चीजों को साफ कर लेंगे, लेकिन रमेश जी इस बात का जवाब भी चाहिए होगा कि आज के दौर में अपनी बारे में जितनी जानकारी हो या ना हो, दूसरे के बारे में तमाम जानकारियां, देखिए कौन कहां से ले सकता है, कितने ले सकता है, कैसे ले सकता है, और अपना हाईकमान, पार्लियामेंट्री बोर्ड, चाहे बीजेपी, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, सबके लिए ऐसे ही है। लेकिन इन सबसे इतर लड़ाई एक सीट की है, उस एक सीट को किस तरीके से प्रदेश की जनता देखे और समझे। आज दौर तो शुरू हो चुका है नामांकन का, नामांकन ना हुआ वो बात अलग है, लेकिन शुरू हो चुका है। ये समझा, ये दर्शकों के सामने आना चाहिए, जनता के सामने आना चाहिए कि किस तरीके से चुनाव हो रहा है।
देखिए
पारदर्शिता की बात हर पार्टी करती है, सब पार्टियां कहती हैं कि हम बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं, हम तो जनता डोमेन में काम करते हैं, जनता को हमारी एक एक बात पता है।
मतदान तो गुप्त होता है भाई।
उन सबसे इतर तो ये कह रहे हैं कि हम बताएंगे नहीं, बाद में होगा डिसाइड।
देखिए पंकज जी, इसमें जनता की भागीदारी नहीं है, जनता सिर्फ तमाशा बन के खेल देखेगी क्या होने वाला क्या नहीं। और रही बात, जैसे कहते हैं कि एक क्रिकेट टीम बहुत मजबूत जब होती है अपनी स्थिति में, तो एक बॉलर अपना एक रिजर्व लेके चलती है कि लास्ट वाले अगर जो भी अच्छे बैट्समैन है उनको आउट किया जाए। मुझे लग रहा भारतीय जनता पार्टी इसी तरीके से अगर दो सीटें सपा जीत जाती है तो बहुत स्थिति स्पष्ट हो जाएगी 2022 के लिए और उसके आगे के लिए। अगर एक सीट पे बसपा अगर जीत जाती है तो समझ लेना उस पर रहमो करम किसका रहा, उनके सहयोग किसका रहा, वो भी चीजें स्पष्ट हो जाती हैं। लेकिन पूरे मामले को जब हम एक, एक चश्मे से जब हम देखते हैं तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि ये जितनी भी पार्टियां हैं ये सारी की सारी आपस में ही मिलके सारे काम करती हैं, आपस में ही मिलके सारी चीजें करती हैं। जब चुनाव आ जाते हैं तो जनता के और जो जनता जनार्दन हो तो उनके हिस्से में तो वादे आ जाते हैं, लेकिन जो सौदे होते हैं वो आपस में करते हैं लोग। वही सौदेबाजी का ये जो एमएलसी चुनाव हो गया, चाहे राज्यसभा का चुनाव हो गया, चाहे और तरीके से चुनाव हो जाए, जिसमें जनता की भागीदारी नहीं होती है, ये पंकज जी पूरी के पूरी सौदेबाजी पे डिपेंड होते हैं।
जी। नहीं, थोड़ा सा ये भी दर्शकों को बताइए ना, थोड़ा सा ये भी दर्शकों को बताइए कि किस तरीके से पर्दे के पीछे ये काम हो सकता है, कौन साथ हो सकता है, क्योंकि यहाँ एमएलसी चुनाव की बात तो हो रही है, लेकिन शायद रणनीति आगे की बन रही हो, पंचायत चुनाव को लेकर बन रही हो, ना बने पंचायत चुनाव को लेकर विधानसभा चुनाव के लिए बन रही हो।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, इसमें कोई दो राय नहीं। आपने वो ही ना, आपने जो मुझे कहना था वो आपने कह दिया। ये जो चुनाव है, ये जो खाका जो तैयार किया जा रहा है, जो सेमीफाइनल है भाई, ये 2022 का है। भाजपा ये मान के चल रही है कि 2022 में अगर हमारी स्थिति कहीं पे खुदा न खास्ता कमजोर रहती है तो एक पार्टी को हम लोग मजबूती से अपने साथ में लेके चलेंगे, वो चाहे बसपा हो चाहे सपा हो। दोनों पार्टियों पे भाजपा की अगर देखे जाए एक गिर्द नजर एक समय दोनों पार्टियों के ऊपर है। अब वो कहते हैं ना कि देखो भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो तोड़ फोड़ में जो जो अपने साथ लाने के लिए कुख्यात हो चुकी है, वो कुछ भी कर सकती है। उनको चुनाव जीतना है, उनको सरकार बनानी है, उनको कोई मतलब नहीं है। अब जैसे आपने एक बार कहा कि मायावती ने एक बार ये दिया था, चाहे मुझे भाजपा के जाना साथ में जाना पड़े, बिल्कुल उन्होंने कहा था, लेकिन उसके साथ में परिस्थितियां कैसी थी?
हाँ, वो राज्यसभा चुनाव के दौरान की टीस थी, बाद में जब निकली तो ऐसे निकली कि उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ हम कतई नहीं जाएंगे, चाहे हमें जाना पड़े तो हम बीजेपी को सपोर्ट करेंगे, बीजेपी के साथ खड़े हो जाएंगे। ये बात उन्होंने कहा है, प्लेटफॉर्म पर कहा है।
अरे देखो, अपने इसी चैनल पे एक बार धर्मवीर चौधरी साहब ने मेरे से भी कहा था कि ये जो हमारा सपा बसपा का जो गठबंधन है 2022 तक रहेगा। ये बैठे हुए पैनल पे चाहे इनसे पूछिएगा।
हम्म
हालांकि मैंने ये कह दिया था, मैंने कहा चुनाव हो उसके बाद खत्म होगा, वो चीजें हुई।
जी नीरज सिंह साहब, आपके पास मैं आ रहा हूं।
पहले सभी जानते हैं।
इस गणित को थोड़ा सा सुलझाने की कोशिश कीजिएगा जो सियासी पार्टियां सुलझा नहीं पा रही या सुलझाना चाहती नहीं है, क्योंकि एक सीट का मसला है, वो सीट अपने बलबूते पे ना सपा जीत सकती है, ना बीजेपी जीत सकती है, ना बसपा जीत सकती है। कांग्रेस तो नासिर साहब कह ही चुके हैं कि पांच उनके पास है और वो किसके साथ जाएंगे, जो उनसे कहेगा उनके साथ वो खड़े हो जाएंगे, जिनके साथ उनकी ट्यूनिंग बैठेगी।
पंकज जी, गणित तो गणित तो बड़ा सरल होता है, टू प्लस टू फोर होता है, लेकिन ये राजनीतिक पार्टियां <laughs> राजनीतिक पार्टियां इस गणित को दो टू प्लस टू फाइव कैसे बनाती हैं, जनता हमेशा परेशान रहती है, उसको कभी समझ नहीं आता।
नहीं, सियासत जब उसमें मिल जाती है तो वो बहुत कठिन हो जाता है। जी।
तो अभी जैसे हमारे ठाकुर साहब ने कहा कि पर्दे के पीछे क्या होगा क्या नहीं होगा, सपा बसपा जो कभी नहीं मिल सकते थे वो भी मिल गए। तो जैसा मैंने पहले भी कहा कि अब इसका जो राजनीतिक समीकरण क्या बनेगा, कि जैसे क्लियर दिखाई दे रहा है कि 10 सीटें बीजेपी के पास हैं, एक सीट एसपी के पास है, एक बीएसपी को मिल सकती है, लेकिन बीएसपी को हम्म
तो अप्रत्यक्ष तौर पर बीजेपी क्या बसपा को सपोर्ट कर रही है? क्या अप्रत्यक्ष तौर पर बीजेपी बसपा को सपोर्ट करेगी?
क्योंकि बसपा का उम्मीदवार जीतने का मतलब यही है, समाजवादी पार्टी आ नहीं सकती।
हाँ तो नहीं, जैसे जैसे ठाकुर साहब ने कहा कि जो अब भाजपा की रणनीति होगी कि उन्हें कोई ना कोई एक पार्टी की ज़रूरत पड़ सकती है आने वाले चुनाव में।
जी।
और जैसा मैंने अपनी पिछली बात में कहा कि अब इसमें कौन किसको सपोर्ट करेगा वो आगे के चुनाव की रणनीति तय करेगा, क्योंकि इस चुनाव में जनता का कोई लेना देना नहीं है।
जी।
इस चुनाव में पूरी की पूरी साठगांठ है। अभी जैसे बात चल रही थी, सपा वाले कह रहे हैं कि हो सकता है आपके विधायक हमें सपोर्ट कर दें, ठीक है, बसपा वालों का अपना एक।
जी। विवेक, आप इस पर कुछ कहेंगे? जो बात अभी आ, आ, रमेश ठाकुर भी कहते दिखाई दिए, जो बात अभी सिंघल साहब कह रहे हैं, इस बात पर कुछ कहेंगे आप कि वॉकओवर जो राज्यसभा चुनाव के दौरान दिया गया था, आगे बीजेपी इस रणनीति के साथ काम कर रही, क्योंकि सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी आपके साथ थी, वो आपसे अलग हो गई है, आपको नए साथियों की जरूरत शायद पड़े तो आप किसके साथ जाएंगे, जरूरत पड़ने पर आप किसको अपने साथ रखेंगे, तो इसके लिए अभी से माहौल बनाया जा रहा हो,
नहीं, भारत देखिए भारत नहीं नहीं पंकज जी, भारतीय जनता पार्टी को किसी की भी आवश्यकता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी अपने दम पर दोबारा पुनः बहुमत के साथ हम आएंगे। अब यहाँ पे तो लैला मजनू अभी अब देख ही रहे होंगे आप, असदुद्दीन ओवैसी साहब आ रहे हैं यहाँ पर, वो तो कह रहे हैं मैं तो लैला हूँ मजनू हूँ। तो यहाँ पे तो लैला मजनू वाली अभी जो राजनीति चल रही है उस वो विपक्ष अपना खुद देखे भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव में अकेले ही जाएगी, जिला पंचायत भी जो भी पंचायत का इलेक्शन होगा, प्रधान का जो, हम लोग अकेले ही लड़ेंगे।
ये नहीं बताएंगे कि
लैला तो आप ही हैं उनके ओवैसी के।
नासिर साहब कुछ कह रहे हैं आप?
हमने कहा लैला तो इन्हीं के हैं ओवैसी साहब।
अब वो तो आपको ज़्यादा अच्छा पता होगा, आपके मजनू साहब कहाँ हैं आजकल, हैं यहाँ देश में कि कहीं बाहर गए हुए हैं?
गजब बात है ओवैस नासिर साहब, वो कल कह रहे थे जब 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 आजमगढ़ पहुंचे थे सर, आप सुनिएगा, कल जब आजमगढ़ पहुंचे थे तो कह रहे थे 28 मर्तबा ट्राई किया है, परमिशन नहीं मिली, इस इस मर्तबा मिली है तो आया हूं।
मजनू की फिक्र आप कीजिए आपको। हाँ एसपी ने।
तो अभी इस मर्तबा क्या परमिशन मिली है या फिर दी गई है?
हाँ तो ज़ाहिर सी बात है, अब समझ में आ गया।
देखिए।
अब तो समझ में आ गया कि यही
अरे देखिए,
जी चलिए
बात तो सम, यही बात तो मैं कह रहा हूँ भाई।
अगर अगर भा, भारतीय जनता पार्टी रोक ले तो आप कहेंगे मुस्लिम विरोधी है,
पंकज भाई यही बात मैं कह रहा हूँ।
जी
आने के लिए कह देती है तो आप कहते हो यार वो हमारी लैला है।
पंकज भाई यही बात मैंने कहा।
तो आप ये खुद डिसाइड कीजिए ना, ये विपक्ष का
नहीं वो सब छोड़िए मुस्लिम हिंदू छोड़िए।
नहीं, इससे
मुस्लिम हिंदू छोड़िए
चक्कर है, इससे भारतीय जनता पार्टी का कोई लेना देना
अब अब
मुस्लिम हिंदू
नहीं है,
ओवैसी की UTTAR PRADESH में एंट्री के बाद तो एमएलसी चुनाव में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है ना
छोड़िए। इन्होंने आने की परमिशन दी ये बात मैं कहना चाहता हूँ।
कोई फर्क नहीं है। ये
नासिर साहब, ओवैसी की एंट्री से एमएलसी चुनाव में तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं।
ये बात मैं कहना चाहता हूँ हिंदू मुसलमान तो बात की बात है हिंदू मुसलमान कोई मतलब नहीं यहाँ पर।
नहीं, हिंदू मुसलमान की बात मैंने नहीं कहा, मैंने कहा कि अगर उनको रोकते तो आप ही लोग ये बोलते कि उनको रोकने की कोशिश की जा रही है।
एक मिनट विवेक, आप रुकिएगा एक मिनट। ठीक है, हिंदू मुस्लिम मत कीजिए सर प्लीज, ये चीजें अच्छी नहीं लगती बार बार, हर हर मंच पे चीजें होती।
सपा ने की थी ना सर सरकार सपा की थी हमारी तो थी नहीं।
हाँ ओवैस नासिर साहब, अब ओवैसी की एंट्री से तो ये एमएलसी चुनाव में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ये चुनाव तो आप ही लोग तय करेंगे, सपा बसपा कांग्रेस बीजेपी।
जी सही बात है बिल्कुल सही नहीं इन्होंने जो बात कही थी लैला मजनू भाई अरे हमारे विवेक भाई ने लैला मजनू वाली बात कही थी उसका मैंने जवाब
नहीं नहीं, एमएलसी चुनाव में
नहीं, आ,
दिया था थोड़ा सा एक एक
कौन लेला कौन मजनू
आगे के चुनाव के लिए जो
ह्यूमरस ह्यूमरस
ये बता दीजिए।
बात हो रही थी मैंने उसके बिहाफ पे
अंदाज में।
विवेक एक मिनट रुकिएगा सर, एक एक बात बता दीजिएगा नासिर साहब कि
कहा था।
वो एक ह्यूमरस अंदाज में मैंने बात कही थी जो बात विवेक जी ने कही।
ये एमएलसी चुनाव में कौन लैला है कौन मजनू है?
अब ये तो भाई यही लोग जा सकते हैं, हम तो इस चक्कर में पड़ते नहीं, हमारा तो अपना खुद क्लियर गेट।
जी शौकत अली जी, क्या आप बता पाएंगे इस बता ये बताने की स्थिति में है या दूसरे दूसरे के घर पर ही नजर रहती है? देखिए लैला और मजनू मिल रहे हैं।
नहीं देखिए पंकज जी, इसमें लैला मजनू की बात नहीं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को आज चिंतन मंथन करने की जरूरत है। आपको याद होगा पंकज जी, बहुत सारे विधायक जो है धरने बैठ गए थे, तो इसीलिए शायद मुझे लगता है वो डर अभी भी जारी है और इसीलिए एक प्रत्याशी कम उतारा है।
जी।
ऐसा ना हो कि इनके खुद के विधायक जो है बागी हो जाएं और जो नौ की गणित दस की गणित समझा रहे वो नौ पे रह जाए। शायद मुझे लगता है इसीलिए बगल वाले पड़ोसी को भी दो सीट देने की बात कह दी कि कंफ्यूजन ना करो, तुम लोग मना लेना, समाजवादी पार्टी को मत जाने देना कि वो बड़ा विपक्ष आज UTTAR PRADESH में समाजवादी पार्टी तो जो सीधा भय है ना ये
वैसे शौकत अली साहब, पहली बार ऐसा लगा, पहली बार ऐसा लगा कि आपने आपने ओवैसी की एंट्री पर कमेंट नहीं किया, जो बातें चल रही थी शायद अंदर ही अंदर चिंतन और मंथन चल रहा होगा। एंट्री से सबसे ज्यादा नुकसान किसको है? चलिए एमएलसी चुनाव में तो उसका फर्क पड़ने वाला नहीं है।
नहीं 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 देखिए
धर्मवीर चौधरी जी के पास हम चल रहे हैं। चौधरी साहब, थोड़ा सा स्थिति को यहाँ पर स्पष्ट करके चलिएगा, जो लैला मजनू की बात आ रही है, क्योंकि ये तो आप कह नहीं सकते हम किसी के साथ जाएंगे नहीं आएंगे नहीं। जब मुलायम सिंह यादव काशीराम मिले थे, जब मायावती और अखिलेश मिले थे, इधर जो गठबंधन होते रहे हैं, चलिए सियासी परिस्थितियों में मांग होती है और उस हिसाब से चला जाता है, लेकिन उन सबसे इतर एमएलसी चुनाव किस मोड़ पर जाकर खत्म होगा, किस मोड़ पर जाकर सियासी ऊंट एमएलसी चुनाव का बैठेगा, आपसे बेहतर कोई बता नहीं सकता, क्योंकि बीएसपी ने दो पर्चे खरीदे। मैं वहीं रहूंगा सर।
देखिए, पर्चे तो अभी आप बता रहे हैं, ऐसी अभी आधिकारिक घोषणा तो कोई इस तरीके की हुई नहीं है।
अठारह पर्चे खरीदे गए हैं, मैं आपको बता रहा हूं ना, उसमें दो उसमें दो बसपा ने भी खरीदे हैं।
ये आपकी जानकारी के द्वारा ही मुझे जानकारी प्राप्त हो रही है। और फिर मैं पंकज जी दोबारा कहूँगा, कोई भविष्यवक्ता नहीं हूँ, ये तो बीजेपी वाले ज्योतिष का काम करते हैं, ये लोग जाने, दूसरे लोग जाने।
अभी तो आपने कहा धर्मवीर चौधरी जी, बहन जी प्रधानमंत्री बनेंगी।
नहीं नहीं, वो तो हम बहुजन, अरे लोकतंत्र में देखिए वो ज्योतिष का काम नहीं है, ये बहुजन समाज की ताकत है।
पहले ये बता दीजिए एमएलसी कौन बनेगा आपकी तरफ से और कैसे बनेगा? हम्म
फिर मैं आपको बता रहा हूं, ये बहुजन समाज जो है व्यवस्था परिवर्तन की लड़ाई है और इस लड़ाई को हम हंड्रेड परसेंट जीतेंगे, बहन जी को पीएम बनाएंगे, बनाएंगे, बनाएंगे,
जी सर, उसके लिए तो 2024 तक का इंतजार करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल करेंगे।
पहले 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 एमएलसी, फिर पंचायत, फिर विधानसभा चुनाव।
एमएलसी का चुनाव भी जीते। अगर देखिए, ये रणनीति यहां बताने की आवश्यकता पंकज जी दोबारा नहीं है। अगर बहन जी ने निर्णय लिया है तो बहुजन समाज के हित में लिया होगा, पार्टी के हित में लिया होगा और उसका खुलासा पार्टी बहुत जल्द करेगी, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी।
नीरज सिंघल साहब, ये खुलासा बहुत जल्द होगा, जल्द होगा, जल्द होगा कि सस्पेंस इतना बनाया जाता है कि आदमी इंतजार ही करता रह जाता है, उधर हार जीत भी हो जाती है।
सर पंकज जी, आपको एक्चुअली मुझे देख के ये ताज्जुब हो रहा है कि जब भी कोई बात होती है आला कमान या पार्लियामेंट या वो डिसाइड करेगा, हम राजनीतिक उसमें एक तरफ बात होती है पारदर्शिता की, तो आला कमान जो डिसाइड करेगी वो अपने नीचे वाले लोगों तक उसका मैसेज क्यों नहीं पहुंचता है?
जी। हाँ, सभी लोग करते हैं।
ये एक, एक बहुत बड़ा एक क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि हमें जब किसी सवाल से बचना होता है ना, और ये पब्लिक भी जानती है कि आप एक सवाल से बचने की कोशिश कर रहे हैं कि आपने सारी चीज़ें आला कमान पे डाल दी, ठीक है, या मतलब हमारा गठबंधन ये तय करेगा।
जी।
तो ये एक आ, बहुत ही बड़ा चर्चा का भी विषय बन जाता है।
विवेक, क्या आप सहमत हैं इस बात से कि ये सवालों से बचने के लिए एक तरीका होता है कि आप आला कमान कह दें या विपक्षी पार्टियों को कह दें कि आप पहले बताइए बाद में हम बताएंगे?
नहीं पंकज जी, नहीं नहीं पंकज जी, ये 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 किसी भी पार्टी के लिए देखिए मैं इसमें कहूँगा
पहले आप, पहले आपके चक्कर में चुनाव हो जाता, नतीजे आ जाते हैं।
नहीं नहीं, ये देखिए ये कहेंगे कि ये हर पार्टी का अपना एक क्राइटेरिया होता है, एक नियम होता है, नियम कायदा होता है, वो प्रत्याशियों का चयन करती है फिर उसको भेजती है। तो इसमें ये कहना कि क्या कहते हैं नहीं छुपा लेते हैं, नहीं करते, देखिए जब दस पर्चे खरीदे गए हैं तो दस नाम भी आएंगे और जो दस नाम आएंगे वो सार्वजनिक भी होंगे, तो इसमें मेरे ख्याल से कुछ छुपाने वाली कोई ऐसी कोई बात नहीं बचती है।
बिल्कुल करती है जी। जी। नहीं, बाकी जो विधायक बचेंगे उनका क्या होगा ये समझ, अगले एमएलसी चुनाव में कहीं इस्तेमाल होगा क्या उनका?
जी नहीं, देखिए अगले में नहीं होगा।
वो तो यही होगा ना।
अगर देखिए मैं फिर क्या कहता हूँ, अगर जिनको न्यूट्रल रहना होगा, जो पार्टी का आदेश होता है, मैं फिर कह रहा हूँ, मैं भाजपा का आधिकारिक प्रवक्ता हूँ, मैं आपके टीवी चैनल पर बैठ के बोल रहा हूँ, लेकिन ये डिसाइड करने वाले हम नहीं होते, पार्टी डिसाइड करती है कि उनको किसको सपोर्ट करना है किसको नहीं करना है, ये हम न्यूट्रल बैठ जाएंगे, शांति से हम किसी का समर्थन नहीं करेंगे।
हम्म जी। अब स्पोक पर्सन ही तो टीवी पर जाते हैं, जनता के बीच में उनकी बात जाती है, उनको मालूम नहीं।
तो मैं आपको आपकी बात का मैं जवाब दे रहा हूँ पंकज जी, मैं आपकी बात का उसी बात का जवाब दे रहा हूँ कि ये आगे डिसाइड होगा कि हमें न्यूट्रल रहना है कि नहीं।
जी
वैसे जहां तक हमें लग रहा है हम लोग न्यूट्रल ही रहेंगे, अपने दस कैंडिडेट के साथ ही हम जा रहे हैं।
जी। नासिर साहब, आपके पास मैं आ रहा हूँ, आपने, आपको काफ़ी तजुर्बा है और आपने काफ़ी चुनाव देखे हैं। आ, क्या इन चुनावों को हम आगे रणनीति के तौर पर देख सकते हैं? एमएलसी चुनाव में जो फ्रेंडशिप होगी, आ, जो तालमेल बैठेगा एक दूसरे के सपोर्ट से, वो पंचायत चुनाव, विधानसभा चुनाव में भी उसको देखा जा सकता है। उस रणनीति के हिसाब से इस बार इधर से उधर गलभैया होंगी, बगलगीर बनेंगे एक दूसरे के।
जी, ये तो बिल्कुल पक्की बात है, जैसा कि ठाकुर साहब ने कहा और हमारे सिंघल साहब ने भी कहा, ये तो बिल्कुल सही बात है कि जो कुछ भी आज इस एमएलसी के चुनाव में जो भी गठबंधन बनेगा वो हमारे असेंबली के इलेक्शन में वो एक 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 सिंबल होगा कि हमारा एमएलसी जो असेंबली का चुनाव होगा उसमें कौन किसके साथ जा सकता है। और ये बात ठाकुर साहब ने भी कही, बिल्कुल सही कही कि बीजेपी को भी वो चाहे जितना ये श्योर हो कि हम ये पूरी ताकत से आ जाएंगे, पूरी सहमति से आ जाएंगे, लेकिन बीजेपी को भी या जो भी पार्टी जीतेगी उसे किसी न किसी सपोर्ट की जरूरत होगी। और ठाकुर साहब की एनालिसिस से मैं बिल्कुल सहमत हूँ, सिंघल साहब की बात से भी सहमत हूँ कि ये, और आप जो कह रहे हैं वो बात भी सही है कि ये इलेक्शन जो है ये असेंबली के इलेक्शन की गठजोड़ का, उसके फ्यूचर का इजहार होंगे।
नासिर साहब, अब जो चुनाव की बात हो रही है, दोस्ती की बात हो ही रही है, तो थोड़ा सा कांग्रेस के बारे में आप बता पाएंगे कि किस तरह की स्थिति में रहने वाली है, क्योंकि आजमा सब कुछ चुके हैं और हाथ कुछ लग नहीं रहा।
इलेक्शन हो जाने दीजिए।
<laughs> चलिए इलेक्शन
अभी से क्या बना, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है।
जी, वही चीज होगी ना, क्या हमारे दिल में हम बताएंगे नहीं। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और उम्मीद यही कि एमएलसी चुनाव जिस तरीके से अभी रोचक मोड़ पर खड़ा है, तमाम पर्दे इस चुनाव पर डले हुए हैं, आगे जाकर ये पर्दे उठेंगे और एक बेहतर तरह की तस्वीर जनता के सामने आएगी, क्योंकि 12 सीटों पर यह चुनाव और 12 सीटों में 10 बीजेपी के खाते में जानी पक्की बताई गई, एक समाजवादी पार्टी की, लेकिन एक सीट किसके खाते में जाएगी वो गुणागणित सियासी पार्टियां कर रही हैं, लेकिन पत्ते भी खोल नहीं रही हैं। पर्चे सबने खरीदे हैं, लेकिन उन पर्चों में नाम किसका भरा जाएगा, किस तरीके से भरा जाएगा, किसके समर्थन से भरा जाएगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। बड़ी बहस में आज इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहिए R9TV के साथ।